दोस्तों, बॉलीवुड में इस वक्त अगर किसी चीज़ की चर्चा हो रही है तो वह है सुनील शेट्टी की बेटी आथिया शेट्टी और दामाद KL राहुल की शादी की। इस शादी की शान और शौकत पर जितनी बातें हुई है, उससे ज़्यादा सुर्खियां सुनील की बेटी आथिया और दामाद KL राहुल को मिले तोहफे की हो रही है। कहा जा रहा है कि सिर्फ सुनील शेट्टी ने ही नए जोड़े को 50 करोड़ का घर तोहफे में दिया है। इस मामले में अब सुनील शेट्टी के परिवार का बयान सामने आया है। उन्होंने इस तरह का तोहफा देने से साफ इनकार किया है। वहीं कई मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि आथिया शेट्टी और KL राहुल को शादी में खूब तोहफे मिले। इनमें कुछ लग्जरी गिफ्ट की जानकारी भी लीक हुई है। बताया जा रहा है कि सलमान खान ने आथिया को brand new luxury Audi gift की है, जिसकी कीमत एक दशमलव चौंसठ करोड़ रुपए बताई जा रही है। वहीं जैकी श्रॉफ से 30 लाख रुपए की घड़ी मिलने की जानकारी दी गई है। इसके अलावा आथिया के दोस्त अर्जुन कपूर से एक करोड़ पाँच लाख रुपए के मिलने का दावा किया जा रहा है। बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स में सबसे बड़ा दावा यह भी किया गया कि सुनील शेट्टी ने आथिया और KL राहुल को 50 करोड़ का गिफ्ट दिया है। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स में किए गए दावे को सुनील शेट्टी के परिवार ने अफवाह करार दिया। उन्होंने साफ-साफ कहा कि नवविवाहित जोड़े को 50 करोड़ का तोहफा नहीं दिया गया है। इस मामले में किसी ने हमारा पक्ष जानने की कोशिश ही नहीं की है। सिर्फ मनमर्जी से गलत तथ्यों को फैलाया जा रहा है। मीडिया ने इस मामले में हमसे बात तक नहीं की। आपको बता दें कि आथिया शेट्टी और KL राहुल तेईस जनवरी को सुनील शेट्टी के खंडाला स्थित फार्म हाउस में हुई थी। नई नवेली कपल्स की तस्वीरें सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है। वेल दोस्तों, आपको इस बारे में क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।